हेलो दोस्तों, welcome back to EV auto. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं आफ्टर मार्केट का सबसे पॉपुलर एंड्रॉइड कार स्टीरियो और आपकी कार के लिए सबसे बेस्ट एंड्रॉइड कार स्टीरियो। आइए देखते हैं कौन सा है वो एंड्रॉइड कार स्टीरियो जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं और जिसके ऊपर आज ये वीडियो बनी हुई है। तो दोस्तों आज है हमारे पास अनप्लग ब्रांड की तरफ से आने वाला UNP-K200 model, जो कि काफी ज्यादा अच्छा एंड्रॉइड स्टीरियो है। और ये स्टीरियो जो है मैं रिव्यू करने के लिए नहीं बना रहा हूँ, ये स्टीरियो को मैंने पर्सनली 30 से 40 गाड़ियों में इंस्टॉल किया, कस्टमर से रिव्यू लिया एंड उसके बाद आज ये वीडियो बना रहा हूं ताकि आपकी कार में एक अच्छे प्राइस में ये स्टीरियो लग पाए और आप इसे लगवा सके। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये है अनप्लग ब्रांड का Android stereo with the dual knob diamond 2K, जो कि काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में है इस वक्त। और बगैर किसी देरी के हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग ताकि आपका टाइम भी बचे और हमारा भी। तो सबसे पहले यहाँ पर इसे कर दिया हम लोगों ने रिमूव एंड ओवरऑल इसका लुक मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद डेमो में लगाएंगे, फिर एक एक चीज मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा और सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर इसे हम लोग रख देते हैं साइड और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है इसका वारंटी कार्ड। अगर मैं इस स्टीरियो की वारंटी की बात करूं तो 1 ईयर की वारंटी आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी एंड एसएमएस सेंड करके आप उसे रजिस्टर्ड भी कर सकते हैं जिस दिन आपने परचेस किया है ये stereo and QR code scanner भी इसमें दिया हुआ है। बाकी जो हमारी फेवरेट चीज है वो यहाँ पर है, तो इसे बॉक्स को कर देते हैं थोड़ा साइड एंड यहाँ पर मैं आपको इसे दिखा देता हूँ एक बार किस तरीके से लुक इसका आएगा। वैसे स्क्रीन साइज की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो 11.5 इंच है और मैंने कई गाड़ियों में इंस्टॉल किया है। एंड ओवरऑल अगर मैं स्टीरियो के लुक वगैरह की बात करूं काफी ज्यादा अच्छा लुक है। वैसे दोस्तों ये रिंग है, अगर आपकी कार में 9 इंच का एंड्रॉइड स्टीरियो लगा हुआ है ये रिंग लगवाइए, ये स्टीरियो लग जाएगा। और अगर 10 इंच का लगा हुआ है ये रिंग लगवाइए, स्टीरियो जो है प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगा। ये है वो चीज जिसके बारे में बात कर रहा हूँ। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये है इसका बैक चेचिस। तो यहाँ पर जो पॉलिथीन लगा हुआ है इसे हम कर देते हैं रिमूव। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लुक इसका देखने के लिए आपको मिलेगा। बैक चेचिस वगैरह मैंने दिखा दी है। बाकी अगर मैं नॉब की बात करूं दोस्तों, नॉब दोनों ही वर्किंग नॉब है। एंड अगर मैं इसके रैम की बात करूं तो four G B RAM and sixty four G B internal storage के साथ में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आइए अब हम लगाते हैं इसे डेमो में और मैं आपको इसे यूज करके दिखाता हूं और देता हूं साउंड आउटपुट के साथ एक बेहतरीन डेमो आपकी कार के लिए। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो स्टीरियो है वो ऑन हो रहा है और अनप्लग की ब्रांडिंग के साथ में ऑन हो रहा है। ए न्यू बिगिनिंग वहां पर लिखा हुआ आ रहा था। और यहाँ पर आपको इस स्टीरियो के अंदर एक एक्सटर्नल माइक देखने के लिए मिलेगा, दो यूएसबी सॉकेट देखने मिलेंगे, एक रिवर्स कैमरे का केबल देखने के लिए मिलेगा, एक वूफर आरसीए जैक एंड यहाँ पर एक आपको देखने मिलेगा जीपीएस एंटीना वायर। और इसे अब हम कर देते हैं साइड और बात करते हैं एंड्रॉयड स्टीरियो की। तो फ्रंट की जो स्क्रीन है कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगी। मैंने तो कई बार इंस्टॉल किया है, लेकिन मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करके दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पर है Bluetooth, radio, video, navigation and इसे आप स्क्रीन को ऑफ भी कर सकते हैं। फिर एक बार टिक करेंगे ऑन हो जाएगा। एंड ये जो है रेडियो का सिंबल है, ये म्यूजिक का है। एंड जब आपकी कार चलेगी तो यहाँ पर उसका स्पीड आएगा। एंड ये है एप्स का। बाकी अगर मैं नॉब की बात करूं तो दोनों ही नॉब वर्किंग है एंड वर्किंग ही रहेगा अगर दिया है तो। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है ऑक्स का, फिर जो ऑप्शन है वो है बीटी म्यूजिक का। ब्लूटूथ जो है इसमें 4.0 है, काफी ज्यादा अच्छा है। एंड उसके बाद कार इन्फो है, कार की इन्फॉर्मेशन अगर आप कैनवस वगैरह इंस्टॉल करवाते हैं तो सारा जो ओईएम कंट्रोल है वो यहाँ पर आ जाएगा। फिर है कार सेटिंग। कार सेटिंग में जाने के बाद आप जो बेसिक सेटिंग है वो कर सकते हैं। सिस्टम इन्फो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर स्क्रीनशॉट मारना है तो आप स्क्रीनशॉट मार लीजिए। बाकी कैनवस वगैरह हम लोगों ने लगाया नहीं है। और उसके बाद है क्रोम ब्राउजर, फिर है डीएसपी। डीएसपी को एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो नीचे वाला रॉ है ये है मैनुअल इक्वलाइजर का एंड जो ऊपर वाला रॉ है वो है ग्राफिक्स इक्वलाइजर का। एंड प्रॉपर यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग सिंबल है ultra bass, treble, mid treble, medium, medium bass, bass and ultra treble का। बाकी और भी बहुत सारे फीचर आपको इसके डीएसपी में देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि fader and balance and seat positioning भी आप कर सकते हैं इसमें। तो फुल्ली लोडेड डीएसपी जो है इसमें दिया हुआ है। एंड अगर मैं साउंड आउटपुट की बात करूं तो फोर इंटू फिफ्टी what का जो साउंड आउटपुट है आपको इस स्टीरियो से मिलेगा। बाकी साउंड आउटपुट अभी हम सुनने वाले हैं। ये जो निप्पॉन के स्पीकर मैंने लगा के रखे हैं इससे हम साउंड आउटपुट को सुनने वाले हैं ताकि आपको पता चल सके कि एक्चुअल में साउंड आउटपुट कितना आने वाला है। बाकी यहाँ पर है फाइल, आप लोग देख सकते हैं। कुछ भी एसडी कार्ड वगैरह आप लगाते हैं, जैसे कि हम लोगों ने लगा के रखा हुआ है, तो यहाँ पर उसके सारे फोल्डर्स आ रहे हैं एंड म्यूजिक वगैरह भी है तो वो आ रहे हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। उसके बाद है गूगल मैप्स, फिर है म्यूजिक का आइकन, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं म्यूजिक का ऐप इसमें दिया हुआ है। तो होम स्क्रीन में हम लोग आ जाते हैं, म्यूजिक अभी प्ले नहीं करेंगे, बाद में प्ले करके मैं आपको दिखाऊंगा। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पर आ जाते हैं तो यहाँ पर है माई कार। अगर आपकी रिवर्स कैमरे की ट्रैक वगैरह गाइडलाइंस वगैरह को बंद करना है या फिर कोई और गाइडलाइंस लगाना है या स्टीरियो को अपग्रेड करना है तो ऑनलाइन अपग्रेड का ऑप्शन आपको इस स्टीरियो में देखने के लिए मिलेगा। अगर इंटरनेट आप इसे देंगे तो आप इसे ऑनलाइन अपडेट भी कर सकते हैं। एंड उसके बाद नेटफ्लिक्स इसमें पहले से ही इंस्टॉल है। फिर यहाँ पर अगर आपको ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट करना है तो उसका कुछ इंटरफेस इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ से सेटिंग वगैरह में पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं, नेम वगैरह चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैंने अपना फ़ोन जो है कनेक्ट किया था, कुछ इस तरीके से उसका इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा।
फिर से आ जाते हैं बैक एंड प्ले स्टोर है, उसके बाद है रेडियो। रेडियो का जो इंटरफेस है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ऑटो सर्च फीचर के साथ में आपको आरडीएस का भी फीचर आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा। तो रेडियो जो है यहाँ से अगर आप प्ले करते हैं तो वो जो है फ्रंट स्क्रीन में आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा रेडियो का। तो रेडियो आरडीएस फीचर के साथ में मिलता है देखने के लिए। एंड यहाँ से आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर सकते हैं, हैंग वगैरह हो रहा है, ज़्यादा हीट हो रहा है तो। एंड यहाँ पर एक प्रॉपर स्क्रीन ऑफ का ऐप दिया हुआ है। फिर से एक बार क्लिक करेंगे स्टीरियो चालू हो जाएगा। स्क्रीन सेवर है एंड यहाँ पर है सेटिंग, जिससे एंड्रॉयड से रिलेटेड आप सेटिंग कर सकते हैं। ऐप्स वगैरह डिलीट करना है, स्टोरेज वगैरह चेक करना है, सिस्टम वगैरह में जाके टाइम एंड डेट वगैरह चेक करना है तो आप यहाँ से उसे कर पाएंगे। तो इसे बैक कर लेते हैं हम लोग। एंड उसके बाद स्पॉटिफाई का जो ऐप है वो प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल है। म्यूजिक वगैरह अगर आपको सुनना है तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, आप लोग देख लीजिए। फिर अगर हम लोग साइड में आए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एस डब्ल्यू लर्निंग का ऐप दिया हुआ है। इससे एस डब्ल्यू लर्निंग मतलब स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल के बटन को पेयर करने का ऑप्शन यहाँ पर आपका दिया हुआ है। जैसे कि स्टार्ट दबाएंगे और उसके बाद सारे बटन आप जो है पेयर कर लीजिए। तो बैक आ जाते हैं। फिर आता है टूल बॉक्स, फिर आता है वीडियो। तो वीडियो की क्वालिटी आप एक बार देख लीजिए किस तरीके से वीडियो की क्वालिटी आपको देखने के लिए मिलेंगी। बाकी स्क्रीन क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है दोस्तों, मैंने कई बार लगाया है एंड वीडियो वगैरह चलने में तो एक नंबर है ये स्टीरियो। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, 30 से 40 गाड़ियों में मैंने इसे इंस्टॉल कर दिया और अभी तक के एक भी प्रॉब्लम हमको देखने के लिए नहीं मिली है। इसलिए आज इस वीडियो में हम इस स्टीरियो के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से वीडियो क्वालिटी आएगी, ज़्यादा देर वीडियो को चला नहीं सकते। एंड उसके बाद हम लोग चलते हैं वॉइस रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन आपको इसमें देखने के लिए मिला है। एंड ये जो वॉलपेपर है, वॉलपेपर का भी प्रॉपर ऐप इसमें दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। वॉलपेपर को आप बदल सकते हैं, जैसे कि एक हम चेंज करके देखते हैं तो सेट एस वॉलपेपर में गए एंड यहाँ से इसका जो वॉलपेपर है वो पूरी तरीके से बदल गया। बाकी यूट्यूब वगैरह इसमें दिया हुआ है, प्रॉपर तरीके से काम करेगा। एंड उसके बाद लास्ट में आपको देखने मिलेगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जेड लिंक 5 का ऑप्शन। इसमें Android Auto and Apple CarPlay wireless connect होगा एंड एक ही ऐप में दोनों काम आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 5.4.38 जो कि लेटेस्ट वर्जन है जेड लिंक का, वो इसमें पहले से इंस्टॉल है एंड काफ़ी ज़्यादा ये अच्छा स्टीरियो है। और अब हम इंटरनेट कनेक्ट करते हैं, यूट्यूब, क्रोम ब्राउज़र वगैरह को खोल के देखते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ इसके जेड लिंक 5 में कनेक्टिविटी कितनी ज़्यादा फास्ट है Android Auto and Apple CarPlay की। तो यहाँ पर हमारे पास है वीवो का फ़ोन, हॉटस्पॉट मैंने कनेक्ट किया था, तो सिंपली हम कुछ नहीं करते, इसे कर लेते हैं कनेक्ट और यहाँ से आ जाते हैं होम स्क्रीन में, बाकी सारी चीज़ों को कर लेते हैं क्लियर। तो हॉटस्पॉट हमारा ऑन हो चुका है एंड ऊपर का इंटरफेस जो है कुछ इस तरीके से आएगा एंड यहाँ पर ऐसा होल्ड करके हम रखेंगे तो वाईफाई के सेटिंग में हम पहुँच जाएंगे एंड यहाँ पर मेरा हॉटस्पॉट शो होगा, उसे कनेक्टेड कर लेना है। देख सकते हैं कनेक्टेड हो चुका है एंड डिस्प्ले चलाने में आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और बहुत मज़ा आने वाला है। और क्रोम ब्राउज़र को अब हम एक बार ऑन करके देखते हैं कि कितनी स्पीड में ये ऑन हो रहा है। बाकी जहां पर मैं हूं वहां पर इंटरनेट की हल्की सी प्रॉब्लम रहेगी।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मोर में क्लिक किया, गो इट एंड यहाँ से यूट्यूब को कर लेते हैं ओपन। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से इसकी स्पीड है एंड क्या क्वालिटी में ये सारी चीज़ों को ओपन कर रहा है। एक सॉन्ग सर्च करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से कर लेते हैं क्लोज। अब बने रहिए इस वीडियो में आप लोग। तो यहाँ पर आपको नजर आ रही है इसकी रियल स्पीड, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्मूथ ये स्टीरियो है एंड ये जो है हल्का इंटरनेट की वजह से है। आप लोग देख सकते हैं, मैंने बताया था आपको हल्का इंटरनेट स्लो है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पीड ये आपको प्रोवाइड कर देगा। तो यहाँ पर हम कोई सॉन्ग वगैरह प्ले नहीं करने वाले हैं। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी Android Auto and Apple CarPlay की जो कनेक्टिविटी है उसे। तो यहाँ पर से सिंपली हमें कुछ नहीं करना, यहाँ से जाना है, हॉटस्पॉट को बंद कर देना है, वाईफाई को ऑन कर देना है एंड ब्लूटूथ को ऑन कर देना है। ब्लूटूथ मैंने पेयर किया था तो अनप्लग देख सकते हैं कनेक्टेड हो चुका है ये। एंड अब देखते हैं कि Android Auto को कितने देर में कनेक्ट ये कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक ले लेगा, इसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से Android Auto को इसने कनेक्ट कर लिया है। जो 60% पार्ट है वहां पर आएगा नेविगेशन एंड यहाँ पर जो भी डिफॉल्ट म्यूजिक ऐप है उसका म्यूजिक आप प्ले कर सकते हैं। वॉल्यूम को मैंने जीरो करके रखा हुआ है। बाकी अगर मैं स्टीरियो वगैरह की बात करूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये स्टीरियो है। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरे ऐप वगैरह के कंट्रोल आ गए। सिर्फ अगर आपको नेविगेशन वगैरह यूज़ करना है तो बड़ी स्क्रीन में आप उसे यूज़ कर पाएंगे एंड जहाँ भी जाना है आप यहाँ से नेविगेशन ऑन करके जा सकते हैं। तो होम स्क्रीन में आ जाते हैं वापस। अब मैं आपको दो चीज़ दिखाता हूँ, इसकी बैक कैमरे की क्वालिटी दिखाता हूँ और आपको सुनाता हूँ इसका साउंड आउटपुट। तो सबसे पहले हम साउंड आउटपुट इसका सुन लेते हैं कि साउंड आउटपुट किस तरीके से इसका आने वाला है। तो यूएसबी मैंने लगा के रखा हुआ है ऑलरेडी एंड म्यूजिक के ऐप में चलते हैं एंड यहाँ पर हम सुनने वाले हैं R I O T N C S का म्यूजिक है। वॉल्यूम को मैं हाफ में रखने वाला हूँ, फुल नहीं करने वाला हूँ।
Pump up the pump up the pump up the pump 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 up the baseline. Pump up the pump the pump up the
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ज़्यादा देर हम लोग म्यूजिक को प्ले नहीं कर सकते, लेकिन यकीन कीजिए इसका साउंड आउटपुट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। और इसमें जो साउंड आउटपुट है वो है फोर इंटू फिफ्टी का, मतलब चारों स्पीकर को फिफ्टी फिफ्टी वॉट का जो है आउटपुट ये प्रोवाइड करेगा, जो कि काफ़ी अच्छा आउटपुट रहता है। ब्लॉपंग वगैरह, निप्पॉन वगैरह में भी आपको वही देखने के लिए मिलेगा। एंड यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की, कि रिवर्स कैमरा कौन सी क्वालिटी में सपोर्ट करेगा। तो अब जो रिवर्स कैमरा मैं आपको ऑन करके दिखाने वाला हूं वो है H D one zero eight zero twenty five hertz की क्वालिटी वाला बैक कैमरा। आइए देखते हैं बैक कैमरे की क्वालिटी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग अभी लिखा हुआ आ रहा है नो सिग्नल, क्योंकि मैं आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूं कि जो मैं बोल रहा हूं उस कैमरे की क्वालिटी सच है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर रेजोल्यूशन आ रहा है, तो H D one zero eight zero twenty five H Z में हम लोगों ने कर लिया क्लिक, यहाँ से कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर अब आप देख सकते हैं इसके बैक कैमरे की क्वालिटी को। अब देखिए आपको प्रॉपर तरीके से एंड क्लियर नजर आ रहा होगा कि किस तरीके की क्वालिटी आपको इस स्टीरियो में देखने मिलेगी बैक कैमरे की। बैक कैमरा जितना ज्यादा क्वालिटी वाला आप लगाएंगे उतना ज्यादा अच्छा क्वालिटी निकल कर आएगा। तो बैक कैमरे को कर देते हैं अब ऑफ। तो बैक कैमरा हमारा प्रॉपर तरीके से ऑफ हो चुका है एंड दोनों ही नॉब जो है प्रॉपर तरीके से वर्किंग है। म्यूजिक वगैरह चेंज करना है आप चेंज कर सकते हैं। देखिए प्रॉपर नॉब जो है काम कर रहा है, हालांकि मैंने यूएसबी निकाल दिया है। तो दोस्तों ये जो स्टीरियो है मैंने कई कार में इंस्टॉल किया है और अगर आपको कार में इंस्टॉल करवाना है तो आप करवा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए वॉल्यूम का जो है सिंबल वो आ रहा है, तो काफी ज्यादा अच्छा स्टीरियो है। प्राइस रेंज में आपको इस तरीके का स्टीरियो नहीं मिलने वाला है। बाकी ग्राफ वगैरह काफी ज्यादा अच्छे हैं, थीम वगैरह का भी ऑप्शन आपको इसमें दिया हुआ है एंड कार सेटिंग भी मैंने आपको दिखा ही दिया है। बाकी डीवीआर वगैरह भी इसमें दिया हुआ है, वो सारी चीजें आप यूज कर सकते हैं। अब आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसका Final Price, क्या क्या फीचर इसमें दिए हुए हैं एंड कैसा है ये स्टीरियो, और आपको लास्ट में इसका प्राइस जो है कितने में ये आफ्टर मार्केट में मिल जाएगा। हाँ जी, तो कैसा लगा अनप्लग ब्रांड की तरफ से आने वाला UNP-K200 model Android car stereo dual knob, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। और अब मैं आपको बताता हूं कि इसका Final Price क्या पड़ेगा एंड इसकी एमआरपी कितनी है और कहां पर ये स्टीरियो मिलेगा। तो सबसे पहले देखिए इस स्टीरियो में जो है इसकी जो एमआरपी है वो है उनतीस हजार नौ सौ रुपए की, लेकिन आफ्टर मार्केट में ये आपको बहुत कम प्राइस में देखने के लिए मिलेगा। कुछ लोग कमेंट करते रहते हैं कि भाई एमआरपी पूरा एक्यूरेट क्यों नहीं बताते हो, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, Final Price आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर आपको ये स्टीरियो चाहिए, अगर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से देखोगे तो मैंने कई सारे स्टीरियो लगाए, लेकिन अनप्लग का ये जो स्टीरियो है ये काफी ज्यादा अच्छा है। एंड अगर मैं ब्रांड की बात करूं तो काफी रेप्यूटेड ब्रांड है और भी बहुत सारे स्टीरियो इसके आफ्टर मार्केट में चल रहे हैं, तो आप इसे आंख बंद करके इंस्टॉल करवा सकते हैं। जिसे बेसिक चीजों का नॉलेज है वो तो डेफिनेटली इसको लगवाएगा ही लगवाएगा। तो अगर आपको लगवाना है तो आप इसे लगवा सकते हैं। Final Price डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा।
और अगर किसी को फीचर समझने हैं तो मैं हल्का फुल्का ऊपर ऊपर से इसके जो फीचर हैं वो आपको समझा देता हूं। तो स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन आपको इस स्टीरियो में देखने के लिए मिलेगा। एंड एंड्रॉयड वर्जन की हम लोग बात करें तो एंड्रॉयड वर्जन 10 इसमें रन हो रहा है। प्ले स्टोर दिया हुआ है, कैपेसिटिव टच पैनल है। और अगर हम इसके रैम की बात करें तो फोर जी बी का रैम है। और अगर हम इसके इंटरनल स्टोरेज की बात करें तो सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। स्क्रीन साइज जो है 11.5 इंच है with the dual knob. Wireless Android Auto मैंने आपको कनेक्ट करके दिखा दिया। वायरलेस एप्पल कारप्ले भी इसमें कनेक्ट हो जाएगा। बाकी स्क्रीन जो है टू के स्क्रीन है, two thousand by twelve hundred P की एंड 1 ईयर की वारंटी आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी। एंड जो स्पीकर आउटपुट है साफ साफ यहाँ पर मेंशन है कि फोर इंटू फिफ्टी वॉट का जो है स्पीकर आउटपुट है। प्री आउटपुट की अगर हम लोग बात करें तो 3 वॉट का प्री आउटपुट है एंड 4.1 चैनल आउटपुट भी इसमें दिया हुआ है, 4 स्पीकर के लिए और एक सब वूफर के लिए। आरडीएस फीचर मैंने आपको बता ही दिया है, pipe and pipe picture quality, HD rear camera भी इसमें लिखा हुआ है, मैंने आपको प्रॉपर वहां पर ऑन करके दिखा दिया है रिवर्स कैमरा की क्वालिटी। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। क्यू एलईडी डिस्प्ले है and high resolution IPS display है। डीएसपी की अगर हम लोग बात करें तो जेन्युइन डीएसपी इसमें दिया हुआ है। बाकी काफी ज्यादा अच्छा ये स्टीरियो है, एमआरपी वगैरह मैंने आपको बता दी है। एंड अगर आपको इंस्टॉल करवाना है तो आप इस एंड्रॉइड स्टीरियो को अपनी कार में इंस्टॉल करवा सकते हैं। एंड अगर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से देखेंगे तो मैंने आपको बता दिया कि 30 से 40 गाड़ियों में मैंने इंस्टॉल किया, इसकी बैक टेस्टिंग की एंड उसके बाद आज ये स्टीरियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। तो गाइस कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके आप मुझे जरूर बताएं। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।